जी हाँ, गुड इवनिंग बच्चों। आज हम लोग यहाँ पर बात करेंगे formation of urotropine और HMTA. यहाँ पर सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कि HMTA क्या होता है, what is the HMTA and what is the full form of HMTA। इस HMTA का फुल फॉर्म है यहाँ पर हेक्सा मिथाइलिन टेट्रा एमीन। मैं यहाँ पर लिखता हूँ, it is a hexa methylene और T for tetra, tetra amine, ठीक है, it is a amine. तो इस तरीके से यहाँ पर जो HMTA जो है इसका फुल फॉर्म क्या है यहाँ पर, हेक्सा मिथाइलिन टेट्रा एमीन। यहाँ पर हम लोग जो है इसे urotropine भी बोलते हैं। इसका फॉर्मेशन हम किस किस तरीके से कर सकते हैं, मैं आपको यहाँ पर तीन तरीके बताऊंगा। पहला जो तरीका है वो बहुत ही सिंपल सा तरीका है। उसमें हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, फॉर्मेल्डिहाइड लेंगे और फॉर्मेल्डिहाइड को हम क्या करेंगे यहाँ पर अमोनिया के साथ जो है रिएक्ट करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो है फॉर्मेल्डिहाइड लिया। फॉर्मेल्डिहाइड आप लोग जानते हैं फॉर्मेल्डिहाइड क्या होता है, HCHO। और इस फॉर्मेल्डिहाइड को मैं यहाँ पर आपके सामने किस तरीके से लिख रहा हूँ, देखिए मैंने यहाँ पर लिखा CH2 double bond O, ठीक है, it is a formaldehyde. ये आपका यहाँ पर जो है फॉर्मेल्डिहाइड है। और इस फॉर्मेल्डिहाइड की रिएक्शन में यहाँ पर किसके साथ कर रहा हूँ, अमोनिया के साथ कर रहा हूँ। और अमोनिया को मैं आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिख रहा हूँ, it is NH3, ये आपका यहाँ पर अमोनिया है। और यहाँ पर जो है फॉर्मेल्डिहाइड के मैंने टोटल नंबर ऑफ कितने मॉलिक्यूल्स लिए, 6 मॉलिक्यूल लिए। और अमोनिया के मैंने यहाँ पर जो है 4 मॉलिक्यूल लिए। तो जब भी हम इन दोनों को मिक्स करेंगे तो हमें यहाँ पर जो है क्या मिलेगा, देखिए हमें यहाँ पर मिलेगा, यहाँ से जो है आपके 6 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जो है यहाँ से रिलीज होगा। That means हम यहाँ पर देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पे कितने ऑक्सीजन है, 6। ये 6 ऑक्सीजन जो होंगे यहाँ पे 12 हाइड्रोजन के साथ मिलके जो है क्या करेंगे, यहाँ पर 6 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर जो है कुछ इस तरीके से रिलीज करेंगे। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ टोटल नंबर ऑफ जो है यहाँ पर कितने मॉलिक्यूल ऑफ वाटर रिलीज होगा, 6 मॉलिक्यूल ऑफ वाटर यहाँ पे रिलीज होगा। और बाकी जो बचा हुआ जो यहाँ पर जो आपका कंपाउंड जो है वो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या लिखेंगे हम इसको, there is this CH2, और CH2 के यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ कितने यहाँ पर जो है मॉलिक्यूल है, there are 6, और नाइट्रोजन कितने हैं यहाँ पर 4, that is N4। इसे हम यहाँ पर बोलते हैं, यहाँ पर 6 क्या है आपका मिथाइलिन है, तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, हेक्सा मिथाइलिन। और नाइट्रोजन यहाँ पर इससे यहाँ पे अटैच है, इसलिए हम नाइट्रोजन को क्या बोलेंगे यहाँ पर, that is called the tetra amine. और इसी को हम यहाँ पर किस नाम से जानते हैं, इसी को हम, हम लोग यहाँ पर urotropine के नाम से जानते हैं, it is called the urotropine. और इसका नाम अगर हम यहाँ लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे हम, हम यहाँ पर इसको, it is called the hexa methylene and tetra amine, ठीक है। और शॉर्ट में हम लोग यहाँ पर जो है इसको किस तरीके से लिखते हैं, HMTA के नाम से भी हम इसको यहाँ पर जानते हैं। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, urotropine का फॉर्मेशन कर सकते हैं। urotropine एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पर कंपाउंड है और that is basically use in urinary infection. जहाँ पर भी यूरिनरी इन्फेक्शन वगैरह हो उसको कंट्रोल करने के लिए हम लोग यहाँ पर जो है एज ए इसको एंटीसेप्टिक यूज़ करते हैं। और वहीं अगर मैं इस urotropine का अगर नाइट्रेशन अगर कर दूं तो हमें यहाँ पर जो है एक बहुत ही डेंजरस यहाँ पर कंपाउंड मिलेगा और जिसको हम किस नाम से जानते हैं, आरडीएक्स। आरडीएक्स आप लोग जानते हैं आरडीएक्स क्या होता है, it is a research development explosive, ठीक है। So that is a very important compound जो हम लोग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में यहाँ पर हमने बनाया है। अगर मैं यहाँ पर इसके स्ट्रक्चर की बात करूँ, इसका स्ट्रक्चर भी हम लोग यहाँ पर जो है ड्रॉ कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा इसका स्ट्रक्चर है, ध्यान से देखिए। स्ट्रक्चर ऑफ urotropine, इसको हम यहाँ पर किस तरीके से फॉर्म करेंगे। इसको फॉर्म करने के लिए मैंने यहाँ पर क्या किया, सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करूँगा, नाइट्रोजन की पोजीशन में आपके सामने यहाँ पर बताऊंगा। नाइट्रोजन को मैं आपके सामने यहाँ पर जो है शो करूंगा। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर आपके सामने जो है नाइट्रोजन यहाँ पे शो कर रहा हूं। सबसे पहला नाइट्रोजन हम यहाँ पे एक सेंटर में हम लोग यहाँ पर शो कर रहे हैं, it is a nitrogen, ये आपका नाइट्रोजन है। और इस नाइट्रोजन से हमें यहाँ पर जो है थ्री नाइट्रोजन और यहाँ पे शो करना है। टोटल नंबर ऑफ फोर नाइट्रोजन है यहाँ पर। तो एक नाइट्रोजन आपका ये है, दूसरा नाइट्रोजन मैं यहाँ पर इसकी जस्ट ऊपर यहाँ पे शो कर रहा हूँ, ठीक है। और बाकी जो दो जो यहाँ पे नाइट्रोजन है, एक नाइट्रोजन मैं आपका यहाँ पर शो कर रहा हूँ और दूसरा नाइट्रोजन जो है मैं यहाँ पर शो कर रहा हूँ इस तरीके से, ठीक है। इन सारे नाइट्रोजन को हमें क्या करना है, यहाँ पर वन बाय वन जो है यहाँ पर सी एच टू से, that means methylene group से क्या करना है, यहाँ पे इनको अटैच करना है। तो देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर जो अंदर वाले जो ये वाले जो ग्रुप है इनको मैं यहाँ पर जो है मिथाइलिन ग्रुप से अटैच करूंगा। तो मैं आपके सामने यहाँ पर अटैच कर रहा हूँ। देखिए सबसे पहले अंदर वाले जो यहाँ पर नाइट्रोजन है, it is called the C H two, इसे हमने अटैच कर दिए कुछ इस तरीके से। ऊपर वाला नाइट्रोजन जो है इसको भी मैं यहाँ पर जो है सी एच टू से यहाँ पर अटैच कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। और ये वाला जो नाइट्रोजन है इसको भी मैं यहाँ पर C H two that means methylene group से इस तरीके से अटैच कर देता हूँ। That means अभी हमने यहाँ पर जो है थ्री मिथाइलिन जो है यहाँ पर अटैच कर दी, अभी भी यहाँ पर जो है थ्री मिथाइलिन जो बचे हुए हैं। उन थ्री मिथाइलिन को मैं यहाँ पर किस तरीके से अटैच करूंगा, देखिए एक मिथाइलिन में इस नाइट्रोजन के जस्ट ऊपर यहां पर मैं आपके सामने शो कर रहा हूं, it is called the C H two. एक मिथाइलिन जो है मैं यहां पर शो कर रहा हूं, it is a C H two. और one more methylene group is attach on here, that means यहां पर मैं अटैच कर रहा हूं सी एच टू।
और इन सारे मिथाइलिन ग्रुप को हम क्या करेंगे, यहाँ पर नाइट्रोजन से अटैच करेंगे। देखिए इस कार्बन को हम लोग यहाँ पर इस नाइट्रोजन से अटैच करेंगे इस तरीके से, यहाँ पर इस कार्बन को हम लोग यहाँ पर इस नाइट्रोजन से भी इस तरीके से अटैच कर सकते हैं, ठीक है, इस तरीके से हम लोग यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। सेम इस नाइट्रोजन को हम लोग यहाँ पर इस कार्बन से इस तरीके से अटैच करें, सेम यहाँ पर ये वाला कार्बन जो होगा इस तरीके से अटैच होगा। That means सारे के सारे कार्बन जो है यहाँ पर, यहाँ पर क्या है आपके नाइट्रोजन से जो है यहाँ पर इस तरीके से अटैच है, ठीक है। सेम इसको भी हम यहाँ पर अटैच कर सकते हैं इस तरीके से। तो इस तरीके से यहाँ पर अगर आप देखेंगे आपको यहाँ पर जो स्ट्रक्चर जो दिख रहा है इट इज कॉल्ड दी, इसमें अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है फोर क्या है नाइट्रोजन। देखिए इसका फार्मूला हमने ऊपर जो लिखा है वो फार्मूला मैं यहाँ पर साइड में लिख रहा हूँ, क्या है इसका फार्मूला, सी एच टू कितने हैं यहाँ पर, C H two total number of six है, और नाइट्रोजन कितने हैं यहाँ पर फोर है। तो देखिए यहाँ पर काउंट करिए, नाइट्रोजन फोर है आपके वन टू थ्री फोर, और C H two that means methylene यहाँ पर कितने हैं टोटल सिक्स है। देखिए तीन तो यहाँ पर कहाँ है आपके इनसाइड ऑफ दिस रिंग, और तीन यहाँ पे क्या है आपके बाहर है, one two three total number of six यहाँ पे क्या है आपके इस तरीके से मिथाइलिन ग्रुप है। तो इसे हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, that is called the urotropine, it is called the urotropine. इस तरीके से हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, urotropine का स्ट्रक्चर जो है ड्रॉ कर सकते हैं। It is a very important compound, जैसा कि मैंने आपसे अभी बताया कि इस कंपाउंड के हेल्प से हम लोग आ, क्या बना सकते हैं, आरडीएक्स का भी फॉर्मेशन कर सकते हैं। इसका हम अगर नाइट्रेशन कर दें, आपको नहीं करना है, ये आपके सिलेबस में नहीं है, आपका सिर्फ यहाँ पर जो urotropine जो है आपको सिर्फ पढ़ना है। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसका स्ट्रक्चर भी ड्रॉ कर सकते हैं। नाउ ये तो हमने यहाँ पर फर्स्ट तरीका हम लोगों ने सीखा कि इस तरीके से भी हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर urotropine का फॉर्मेशन कर सकते हैं। सेकेंड जो यहाँ पर हमारे सामने जो तरीका है वो देखिए। नाउ नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर सबसे पहले क्या लेंगे, हमने एक जो है यहाँ पे फॉर्मेल्डिहाइड का मॉलिक्यूल लिया। देखिए मैं आपके सामने यहाँ पर लिख रहा हूँ, हमने यहाँ पर जो एक फॉर्मेल्डिहाइड का एक मॉलिक्यूल लिया, इट इज एच, और यहाँ पर भी आपका एच है, इट इज अ फॉर्मेल्डिहाइड. और इस फॉर्मेल्डिहाइड की रिएक्शन हम लोग यहाँ पर जो है किसके साथ कर रहे हैं, one molecule of ammonia, one molecule of ammonia. तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो है आपका क्या बनेगा, यहाँ पर जो है आपकी सिंपल सी रिएक्शन है जो आपने ऑलरेडी पढ़ी है। सिंपल यहाँ से क्या होगा आपका, एक बॉन्ड का क्लीवेज यहाँ पे होगा इस तरीके से, और यहाँ का जो एक हाइड्रोजन होगा इस ऑक्सीजन पे अटैच होगा, और बाकी जो यहाँ पर NH2 group जो होगा, दैट मीन्स मैं इस अमोनिया को यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके से भी लिख सकता हूँ। देखिए इट इज NH2 और ये आपका क्या है यहाँ पर H।
ठीक है, यहाँ पे आपका जो है पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, यहाँ पे आपका जो है पार्शियली पॉजिटिव चार्ज है, is it is a partial positive charge. और यहाँ पे आपका जो है इस हाइड्रोजन के ऊपर जो है आपका पॉजिटिव है, ये आपका यहाँ पर नेगेटिव है। तो सिंपल यहाँ पर जो है क्या होगा, ये NH2 जो होगा इस कार्बन से अटैच होगा और ये जो H जो होगा ये आपका यहाँ पर क्या होगा, इस ऑक्सीजन से अटैच होगा। तो यहाँ पर जो बनने वाला जो आपका कंपाउंड है वो देखिए क्या बनेगा यहाँ पर, it is called the CH2। इसको मैं आपके सामने कुछ इस तरीके से लिख रहा हूँ। और यहाँ पर जो है ऑक्सीजन के साथ में किसको अटैच कर रहा हूँ, यहाँ पर एक OH को अटैच कर रहा हूँ। और इस कार्बन पे जो है क्या अटैच हो जाएगा आपका, यहाँ पर इस कार्बन पे आपका जो है NH2 जो है कुछ इस तरीके से यहाँ पे अटैच होगा। ठीक है, that means इस कार्बन के ऊपर आपका क्या है यहाँ पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप भी अटैच है और यहाँ पर जो है आपका एक एमीन ग्रुप भी अटैच है। ये जो कंपाउंड है इसका हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इसका हम लोग यहाँ पे हाइड्रोलिसिस करने वाले हैं, सॉरी इसको हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हीटिंग करेंगे, सॉरी इसको हम यहाँ पर क्या करेंगे, हीटिंग करेंगे। और ये जो हमारे पास जो यहाँ पर कंपाउंड है इसके हम लोग यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ कितने मॉलिक्यूल लेंगे, there are three molecule. कितने मॉलिक्यूल लेंगे हम लोग यहाँ पर, थ्री मॉलिक्यूल लेंगे। तो सिंपल यहाँ पे क्या होगा, आपका वाटर यहाँ से रिलीज होगा। मैं आपके सामने यहाँ पर इसको कुछ इस तरीके से लिख रहा हूं, देखिए यहाँ पर जो है ये आपका हाइड्रोजन है, इस हाइड्रोजन को मैं यहाँ पर NH2 जो है इस H को मैं आपके सामने इस तरीके से दिखा रहा हूं। तो जब भी यहाँ पे अगर हम इसको हीटिंग करेंगे तो वाटर मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा, यहाँ पे इस तरीके से बाहर हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर वाटर मॉलिक्यूल को जिस तरीके से यहाँ पर क्या होगा, बाहर होगा। That means यहाँ पर हमने थ्री मॉलिक्यूल लिए हैं यहाँ पर इसके, तो टोटल यहाँ पे कितने वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पे रिलीज होंगे, there are three water molecule will be release from here. Three H two O यहाँ से क्या होगा, रिलीज होगा। और यहाँ पर ये जो ये यहाँ पर जो आपका कंपाउंड जो है ये क्या बनाएगा, एक साइक्लिक कंपाउंड यहाँ पे आपके सामने बनाएगा। तो देखिए हमें किस तरीके से साइक्लिक कंपाउंड का फॉर्मेशन करना है, ध्यान से देखिए। मैंने यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखना है, CH2, ये मैंने यहाँ पर लिखा CH2, ठीक है। इससे हम क्या अटैच करेंगे यहाँ पर NH, ये मैंने यहाँ पर अटैच कर दिया यहाँ पर NH। Same सबसे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये वाला जो यहाँ पर नाइट्रोजन जो होगा ये फिर से यहाँ पर किससे अटैच होगा, एक दूसरे जो है मिथाइल ग्रुप, that means इस वाले कार्बन एटम से अटैच होगा, उसको मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, that is called the CH2। और ये CH2 जो होगा फिर से यहाँ पर किससे अटैच होगा, इस NH से यहाँ पर अटैच होगा, इसको मैं यहाँ पर आपके सामने लिख देता हूँ, that is called the NH। और ये जो NH होगा यहाँ पर फिर से, यहाँ पर ये फिर से जो है यहाँ पर किससे अटैच होगा, एक यहाँ पर जो है CH2 और एक NH group से यहाँ पर जो है इस तरीके से यहाँ पर अटैच होगा।
ठीक है, हम इस तरीके से एक क्या बनेगा यहाँ पर, एक साइक्लिक कंपाउंड आपके सामने बनेगा। इस तरीके से हम लोग क्या बना सकते हैं, एक साइक्लिक कंपाउंड का फॉर्मेशन यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, और थ्री वाटर के मॉलिक्यूल क्या होगा यहाँ पर इस तरीके से रिलीज हो गए। नाउ अभी हमने जो है यहाँ पर अगर देखें तो टोटल नंबर ऑफ जो है थ्री क्या यूज किया हमने यहाँ पे, फॉर्मेल्डिहाइड यूज कर लिए। मतलब अगर हम यहाँ पे टोटल अगर थ्री फॉर्मेल्डिहाइड अगर लेंगे तो थ्री अमोनिया के साथ मिलके यहाँ पर अगर हम चाहें तो यहाँ पर ले सकते हैं कि थ्री फॉर्मेल्डिहाइड और थ्री अमोनिया जो है मिलके यहाँ पर थ्री मॉलिक्यूल ऑफ क्या बनाएंगे, एक हाइड्रोक्सी एमीन और एक मिथाइल वाला कंपाउंड बनाएंगे और उसको हम यहाँ पर हीटिंग करेंगे तो इसके अंदर से क्या होगा, वाटर रिलीज होगा और एक साइक्लिक कंपाउंड यहाँ पे आपके सामने बनेगा, it is intermediate. Now इसके बाद हम लोग फिर से यहां पर क्या करेंगे, ये वाला जो साइक्लिक कंपाउंड है इस साइक्लिक कंपाउंड को हम फिर से क्या करेंगे, यहाँ पे फॉर्मेल्डिहाइड के साथ जो है रिएक्ट करवाएंगे। ठीक है, तो मैं आपके सामने यहाँ पर फिर से क्या ले रहा हूं, C H C H O, that means three molecule of क्या लिया मैंने यहाँ पे, फॉर्मेल्डिहाइड। तो ये फॉर्मेल्डिहाइड जो होगा क्या होगा यहाँ पर, ये जितने भी यहाँ पर नाइट्रोजन जो आपको दिख रहे हैं इस नाइट्रोजन पे जाके क्या हो जाएगा, आपका अटैच हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो बनने वाला जो कंपाउंड है, सबसे पहले मैं ये वाली जो रिंग है इस रिंग को यहाँ पर एज it is फिर से यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूं। सबसे ऊपर क्या है आपका नाइट्रोजन NH, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या है CH2, ये मैंने लिख दिया CH2। यहाँ पर भी क्या है आपका CH2, ये आपका CH2। इन दोनों के नीचे क्या है आपके यहाँ पर नाइट्रोजन NH, ये मैंने लिख दिया यहाँ पर NH। यहाँ पर भी क्या है आपका NH, इस तरीके से मैंने यहाँ पर लिख दिया NH। और यहाँ पर सबसे नीचे आपका क्या है यहाँ पर CH2, ये मैंने लिख दिया CH2 इस तरीके से। और इन सबको मैंने यहाँ पर इस तरीके से फिर से क्या कर दिया, ज्वाइन कर दिया। That means ऊपर वाला साइकिल जो है मैंने उसको फिर से यहां पर ड्रॉ किया है, आप देख सकते हैं। और थ्री मॉलिक्यूल ऑफ फॉर्मेल्डिहाइड मुझे क्या करना है यहाँ पर इस नाइट्रोजन पे अटैच करना है। तो देखिए मैं आपके सामने यहाँ पर जो है क्या कर रहा हूं, फॉर्मेल्डिहाइड के तीन जो मॉलिक्यूल है उनको यहाँ पर इस नाइट्रोजन पे अटैच कर रहा हूं। तो देखिए क्या बनेगा, सबसे पहले जो है मैं यहाँ पर अटैच कर रहा हूं, ये आपका क्या है, that is called the C H two O, इसको मैं यहां पर इस तरीके से लिख सकता हूं, it is called the C H two O. और यहां पर सेम ऊपर वाले नाइट्रोजन पे भी हमें अटैच करना है, that is called the C H two O इस तरीके से, because हम लोग ये वाला जो है मैं चाहूँ इसको यहाँ पर इस तरीके से भी ले सकता हूँ सी एच टू ओ, ये भी आपका क्या है, ये भी आपका यहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड ही है। और थर्ड वाला हम यहाँ पर कहाँ अटैच करेंगे, आपका इस वाले पे अटैच करेंगे सी एच टू ओ, ठीक है। नाउ तीनों नाइट्रोजन के ऊपर मैंने क्या कर दिया, यहाँ पर तीनों फॉर्मेल्डिहाइड क्या कर दिए, अटैच कर दिए। That is a not a stable, ये भी आपका एक तरह का क्या है, अनस्टेबल यहां पर क्या है compound, it is a unstable compound.
अनस्टेबल कंपाउंड है। और इस अनस्टेबल कंपाउंड को अगर हम फिर से अगर क्या करेंगे, यहाँ पर वन मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया से अगर पास करेंगे, कहाँ से, वन मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया से अगर पास करेंगे तो देन क्या होगा। देखिए यहां से सबसे पहले जो है जैसे हम लोग इसको वन मॉलिक्यूल ऑफ अमोनिया से पास करेंगे और थोड़ा सा अगर हम इसको यहां पर हीट करेंगे तो आपका सबसे पहले यहां से क्या होगा, ये जो रिंग है इस रिंग के अंदर से क्या होगा, आपका वाटर मॉलिक्यूल क्या होगा, फ्री होगा। तो देखिए सबसे पहला वाटर मॉलिक्यूल आपका एक हम यहां से फ्री कर सकते हैं। नाउ इसके बाद सेकेंड अगर आप यहां देखें तो सेकेंड मॉलिक्यूल हम कहां से फ्री कर सकते हैं, सबसे ऊपर वाला जो है आपका इस वाले कार्बन से भी हम क्या कर सकते हैं, वाटर मॉलिक्यूल फ्री कर सकते हैं। एक वाटर मॉलिक्यूल हम यहां से इसका रिलीज कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। और यहां पे ये जो नाइट्रोजन है, ये नाइट्रोजन यहां पे क्या होगा आपका बीच, इसको हमें यहां पर सेंटर में अटैच करना है। देखिए मैं आपके सामने यहां पर जो है मेन प्रोडक्ट आपके सामने बना रहा हूं। सबसे पहले ये वाले रिंग और जो बचे हुए यहां पर जो जितने भी एलिमेंट्स हैं इनको फिर से मैं आपके सामने यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं। फिर से मैं यहां पे आपके सामने रिंग बना रहा हूं। मैंने यहां पर लिखा NH, ये आपका यहां पर जो है क्या है, इसको सिर्फ मैं यहां पर जो है क्या लिख रहा हूं, NH की जगह सिर्फ क्या लिख रहा हूं, नाइट्रोजन लिख रहा हूं। और इसके ऊपर यहां पर क्या है आपका, there is called the CH2, यहां पर आपका क्या है, नाइट्रोजन है। यहां पर अगर आप देखें तो यहां पर भी क्या है आपका CH2 है, इसके नीचे आपका क्या है, एक नाइट्रोजन है, और यहां पर सबसे बॉटम में भी आपका क्या है, एक CH2 group जो है कुछ इस तरीके से यहां पे अटैच है, ठीक है। और एक अमोनिया मुझे क्या करना है, यहां पर बीच में जो है अटैच करना है। देखिए मैं यहां पर अमोनिया को बीच में सेंटर में यहां पर लिख रहा हूं, it is called the ammonia. और ये जो यहां पर अमोनिया का जो नाइट्रोजन है, इस नाइट्रोजन के अंदर यहां पे क्या है, तीन क्या है, हाइड्रोजन है। तो हम लोग जानते हैं यहां पर कि एक एक हाइड्रोजन यहां पे ऑलरेडी किसके पास है, नाइट्रोजन के पास है। देखिए एक हाइड्रोजन ये है, दूसरा हाइड्रोजन आपका यहां पर है और तीसरा हाइड्रोजन आपका यहां पर है। तो ये हाइड्रोजन जो होंगे यहां पर कार्बन के साथ मिलके, ये वाला कार्बन जो है that means ये वाला जो है CH तो है, बट इस अमोनिया का यहां पर एक और हाइड्रोजन लेके यहां पर बीच में क्या बनाएगा, CH2 बनाएगा। देखिए मैं आपके सामने यहां बना रहा हूं, ये आपका कार्बन है, मैं इसको यहां पर लिख रहा हूं C। इस कार्बन के पास जो है एक नाइट्रोजन का हाइड्रोजन भी है, ये इस हाइड्रोजन इस कार्बन ने यहां पर ले लिया, और एक हाइड्रोजन इस अमोनिया का जो है वो हम यहां पर क्या कर देंगे, इस कार्बन के साथ अटैच कर देंगे, और इस तरीके से क्या क्या कर देंगे, हम इसको इस तरीके से बॉन्ड बना देंगे। इसी तरीके से हम लोग यहां पर क्या बनाएंगे, दूसरे जो नाइट्रोजन है उनके भी हम लोग यहां पर इस मिथाइलिन के साथ यहां बॉन्ड बनाएंगे। देखिए ऊपर वाला जो नाइट्रोजन है इसके पास यहाँ पर एक कार्बन है, उस कार्बन को यहाँ मैं लिख देता हूं, इट इज अ कार्बन। उस कार्बन के पास जो है इस नाइट्रोजन का एक हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन मैंने यहाँ लिख दिया। और एक और हाइड्रोजन इस अमोनिया का जो एक हाइड्रोजन है वो क्या करेगा, इस कार्बन को यहाँ पर मिलेगा और ये यहाँ पर जो कार्बन जो होगा इस नाइट्रोजन से इस तरीके से बॉन्डिंग बनाएगा। सेम यहाँ पर भी आप देखें तो सेम यहाँ पर भी सेम, यहाँ पर इस कार्बन के साथ यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, उसको मैं यहाँ पर आपके सामने लिख देता हूँ सी एच, और इस अमोनिया का एक जो हाइड्रोजन है वो भी क्या होगा, इस हाइड्रोजन से अटैच होगा और क्या बनेगा सी एच टू। तो इस तरीके से यहाँ पर इस रिंग के अंदर एक नाइट्रोजन जो होगा, दैट मीन्स अमोनिया मॉलिक्यूल जो होगा वो बाकी जो यहाँ पर नाइट्रोजन है उनके साथ मिलके यहाँ पर जो स्ट्रक्चर जो बनाएगा, इस स्ट्रक्चर को हम क्या बोलते हैं, that is called the urotropine, that is called the urotropine. यहां पर अगर आप देखेंगे इस स्ट्रक्चर को अगर आप देखेंगे तो इस स्ट्रक्चर के अंदर टोटल नंबर ऑफ जो है नाइट्रोजन कितने हैं, फोर। मैं यहां पर आपके सामने लिख देता हूं टोटल नंबर ऑफ इसके अंदर कितने नाइट्रोजन है, फोर। और ये फोर नाइट्रोजन यहां पर किससे अटैच है, यहां पर जो है total number of six methylene group से अटैच है। दैट मींस यहां पर मिथाइलिन ग्रुप क्या है आपका सी एच टू, और टोटल मिथाइलिन ग्रुप कितने हैं यहां पर, तीन यहां पर इस रिंग के अंदर और तीन जो है रिंग के बाहर है। That means total six number of यहां पे मिथाइलिन ग्रुप क्या हो रहे हैं, फोर नाइट्रोजन के साथ यहां पर अटैच हो रहे हैं। इसलिए हम लोग यहां पर इस कंपाउंड का नोमेनक्लेचर भी कर सकते हैं। क्या बोलेंगे हम लोग यहां पर, hexa, it is a hexamethylene tetra amine, या फिर सिंपल हम इस कंपाउंड को यहां पर टेट्रा एमीन के नाम से भी जानते हैं। तो इस तरीके से हम लोग यहां पर क्या कर सकते हैं, इस मेथड की हेल्प से हम लोग यहां पर urotropine का फॉर्मेशन कर सकते हैं। There is a second way with the help of we can form the urotropine. ठीक है, इसके बाद एक और तरीका है, उसकी हेल्प से भी हम लोग क्या कर सकते हैं, urotropine का फॉर्मेशन कर सकते हैं। ध्यान से देखिए नाउ, तो यहां पर जो तीसरा जो तरीका है urotropine फॉर्मेशन का, वो भी एक बहुत ही अच्छा तरीका है। उसके अंदर मैं यहाँ पर रिएक्टेंट का ही अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से करूंगा कि सारे के सारे वाटर मॉलिक्यूल हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, बाहर कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पर शुरुआत करूंगा सेंटर से। हमें यहाँ पर जो है रिएक्टेंट का अरेंजमेंट मैं यहाँ पर आपके सामने शो करने जा रहा हूं। देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, नाइट्रोजन को सबसे सेंटर में इस तरीके से लिखेंगे। इस नाइट्रोजन के ऊपर हमें क्या करना है, तीन हाइड्रोजन एटम जो है यहाँ पर शो करना है। ठीक है, दैट मीन्स एक अमोनिया का मॉलिक्यूल मैं आपके सामने यहाँ पर शो कर रहा हूं। ये आपका अमोनिया का मॉलिक्यूल है, इस अमोनिया में नाइट्रोजन है, इसके ऊपर तीन हाइड्रोजन जो है कुछ इस तरीके से यहां पर अटैच है। ठीक है, सबसे ऊपर अगर देखें तो हम यहां पे क्या करेंगे, एक नाइट्रोजन यहाँ पर, और उसके ऊपर तीन हाइड्रोजन भी मैं यहाँ पर अटैच करूँगा। That means सबसे पहले मैं यहाँ पर जितने भी अमोनिया के जितने भी मॉलिक्यूल्स है उनका अरेंजमेंट आपको बताने की कोशिश करूँगा। एक और मैं यहाँ पर अमोनिया ले रहा हूँ, देखिए ये आपका हाइड्रोजन NH3। उसी तरीके से एक और मैं यहाँ पर आपका अमोनिया का मॉलिक्यूल ले रहा हूँ, ये भी यहाँ पर क्या लिया मैंने, यहाँ पर NH2, और एक हाइड्रोजन का डायरेक्शन जो रखना है मुझे कहाँ रखना है, इस हाइड्रोजन की ओर, इस तरीके से। सेम एक और अमोनिया का मॉलिक्यूल मैं यहाँ पर आपके सामने ले रहा हूँ, यहाँ पर मैं इसको शो कर रहा हूँ, that is called the NH2, और इससे हमने एक हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच कर दिया कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, जितने भी हमारे जो फॉर्मेल्डिहाइड हैं उन फॉर्मेल्डिहाइड को क्या करूँगा, यहाँ पर उनको अरेंज कर रहा हूँ। देखिए टोटल यहाँ पे अमोनिया के मॉलिक्यूल कितने हो गए, one two three four, there are three ammonia molecule. अब यहाँ पर आपके सामने जो है मैं क्या कर रहा हूँ, फॉर्मेल्डिहाइड के जो मॉलिक्यूल है उनका यहाँ पर आपके सामने अरेंजमेंट कर रहा हूँ। ध्यान से देखिए उनका अरेंजमेंट जो मैं यहाँ पर आपके सामने दिखाऊँगा, सबसे पहले जो है अंदर वाले जो यहाँ पर जो मॉलिक्यूल है उनके अंदर मैं आपको दिखाऊँगा। आपके सामने मैं यहाँ पर लिखने जा रहा हूँ, मैंने यहाँ पर लिखा O double bond C H two, यहाँ पर भी आपके सामने मैं लिखूँगा O double bond C H two, वैसे ही यहाँ पर भी मैं आपके सामने लिख रहा हूँ ओ, ये आपका double bond C H two. Three molecule मैंने क्या कर दिया यहाँ पर इन दोनों हाइड्रोजन के बीच में, इस तरीके से मैंने यहाँ पर इनको अरेंज कर दिया है, ठीक है। अभी भी तीन और हमें यहाँ पर फॉर्मेल्डिहाइड के मॉलिक्यूल क्या करना है, अटैच करना है। देखिए मैं यहाँ पर जो है आपके सामने फॉर्मेल्डिहाइड के मॉलिक्यूल, एक सबसे पहला मॉलिक्यूल में यहाँ पर ये सारे के सारे अंदर साइड है, बाहर वाले मॉलिक्यूल में आपके सामने जो है यहाँ पर अरेंज करने जा रहा हूँ। सबसे पहला मॉलिक्यूल मैं आपके सामने यहाँ पर अरेंज करूँगा, that is called the C H two, और ये आपका यहाँ पर डबल बॉन्ड ओ, इस तरीके से मैंने अरेंज कर दिया। अगला जो मॉलिक्यूल है वो मैं आपके सामने यहाँ पर अरेंज करने जा रहा हूँ, that is called the C H two और डबल बॉन्ड ओ, इस तरीके से हम लोग अरेंज करेंगे। और तीसरा मॉलिक्यूल जो होगा, थर्ड मॉलिक्यूल बाहर वाली रिंग में, वो मैं यहाँ पे अटैच करने जा रहा हूँ सी एच टू और ये डबल बॉन्ड ओ। ये हमारा क्या है, it is a arrangement of the reactant. ये रिएक्टेंट का मैंने यहाँ पर जो है पूरा अरेंजमेंट आपके सामने यहाँ बनाया है, और इसको हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पर हम इसकी हीटिंग करने वाले हैं, ठीक है। सिंपल हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसकी हीटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, वाटर के मॉलिक्यूल जो है यहाँ पर आपके रिलीज होंगे। तो वाटर कहाँ कहाँ से रिलीज होगा ध्यान से देखिए। सबसे पहला वाटर मॉलिक्यूल मैं आपके सामने यहाँ पर दिखाने जा रहा हूँ। सबसे ऊपर वाला हाइड्रोजन और सेंटर वाला हाइड्रोजन के बीच में से आपका ये वाला वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से रिलीज होगा फर्स्ट। वैसे अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो एक वाटर मॉलिक्यूल आपका यहाँ से रिलीज होगा कुछ इस तरीके से, there is it is a second molecule. वैसे अगर आप देखेंगे तो थर्ड वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से इस तरीके से आपका क्या होगा, रिलीज होगा, it is a third molecule.
ठीक है, इस तरीके से यहाँ पर जो है अंदर अगर आप देखें तो यहाँ पर अंदर से थ्री वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से क्या हो गए आपके रिलीज हो गए। बाकी हम लोग यहाँ पर बाहर वाले जो यहाँ पर मॉलिक्यूल है उनसे भी हम लोग वाटर रिलीज करेंगे। देखिए एक वाटर मॉलिक्यूल जो होगा वो आपका यहाँ से इस तरीके से रिलीज होगा, ये आपका H2O, ये आपका क्या होगा यहाँ से आपका H2O release होगा कुछ इस तरीके से। वैसे ही एक वाटर मॉलिक्यूल आपका यहाँ से भी इस तरीके से रिलीज होगा, it is H2O। और एक वाटर मॉलिक्यूल आपका यहाँ से भी रिलीज होगा। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, यहाँ पर अगर आप देखें तो टोटल जो है, टोटल कितने नंबर ऑफ यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल यहाँ पे आपके रिलीज हो रहे हैं, total six number of, one two three four five six, total six number of यहाँ पे क्या हो रहे हैं वाटर मॉलिक्यूल क्या हो रहे हैं आपके रिलीज हो रहे हैं। ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ six water molecule will be release, six H two. बाकी जो है अगर यहाँ से दो बॉन्ड अगर ब्रेक होंगे तो एक बॉन्ड कहाँ पे आपका शिफ्ट होगा, नीचे इधर, ठीक है। सेम आपका यहाँ से भी आपका अगर डबल बॉन्ड अगर ब्रेक होगा तो एक बॉन्ड आपका इधर फॉर्म होगा, दूसरा बॉन्ड आपका इधर फॉर्म होगा। सेम यहाँ पर भी आप देखेंगे तो एक बॉन्ड आपका इधर नीचे फॉर्म होगा, दूसरा बॉन्ड यहाँ पे आपका ऊपर फॉर्म होगा कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर जो बनने वाला जो मेन जो कंपाउंड होगा वो देखिए किस तरीके से बनेगा। सबसे पहले मैं यहाँ पर नाइट्रोजन को सबसे सेंटर वाला जो है इसको मैं आपके सामने यहाँ पर शो कर रहा हूँ, it is a nitrogen. और इस नाइट्रोजन से यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सबसे ऊपर वाला जो है इस नाइट्रोजन को मैं शो कर रहा हूं, ये आपका नाइट्रोजन है। एक नाइट्रोजन आपका यहाँ पे ये वाला नाइट्रोजन है, इसको भी मैं आपके सामने यहाँ पर शो कर देता हूँ। आपका एक ये नाइट्रोजन हो गया और एक और नाइट्रोजन मैं आपके सामने यहाँ पर शो कर रहा हूँ, this one there is a four nitrogen. आपके सामने टोटल यहाँ पर जो है फोर नाइट्रोजन है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक सी एस टू ग्रुप आपका यहाँ पर है, उसको जितने भी सी एस टू यहाँ पर मॉलिक्यूल है उनको मैं आपके सामने कुछ इस तरीके से लिख रहा हूँ। ये आपका यहाँ पर सी एस टू है, एक सी एस टू आपका यहाँ पर है जो आपको दिख रहा है यहाँ पर, that is called the C S two. और एक सी एस टू जो है आपका यहाँ पर सबसे नीचे है, there is a C S two, ठीक है। सबसे पहले मैं आपके सामने यहाँ पर जो है बाहर की रिंग जो है बना देता हूँ। देखिए बाहर की रिंग जो बनेगी, ये वाला जो बॉन्ड जो है वो यहाँ पर जाएगा, तो ये वाला बॉन्ड यहाँ पर नाइट्रोजन के साथ बनेगा। एक बॉन्ड आपका यहाँ पर इस तरीके से फॉर्म होगा, फर्स्ट बॉन्ड। यहाँ पर भी ये वाला बॉन्ड यहाँ पर इससे यहाँ पर अटैच होगा, इस तरीके से हम लोग अटैच कर सकते हैं। सेम यहाँ पर भी आपका इस नाइट्रोजन और इस कार्बन के बीच में, इस नाइट्रोजन और इस कार्बन के बीच में यहाँ पर बॉन्ड फॉर्म होगा, वो भी आपके सामने मैं यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। सेम यहाँ पर भी आपका जो है बॉन्ड फॉर्मेशन होगा इस तरीके से, और सेम यहाँ पर ये नाइट्रोजन जो होगा इस कार्बन के साथ इस तरीके से यहाँ पर बॉन्ड बनाएगा, और ये जो नाइट्रोजन होगा यहाँ पर इस कार्बन के साथ यहाँ बॉन्ड बनाएगा, ये मैंने यहाँ पर आपके सामने बना दिया। इस तरीके से यहाँ पर क्या बनेगी, आपकी एक रिंग का फॉर्मेशन होगा। और इस रिंग के अंदर वाले जो है, इस रिंग के अंदर भी यहाँ पर जो हमें क्या करना है, यहाँ पर मिथाइलिन ग्रुप अटैच करना है। तो एक मिथाइलिन ग्रुप कहाँ अटैच होगा, देखिए यहाँ से भी आपका वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से रिलीज हुआ है, तो ये नाइट्रोजन इस कार्बन से अटैच होगा और ये वाला नाइट्रोजन यहाँ से इस कार्बन से अटैच होगा। तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सेंटर में भी क्या कर सकते हैं, यहाँ पर मिथाइलिन ग्रुप अटैच कर सकते हैं। देखिए ये आपका यहाँ पर सी एस टू, एक मिथाइलिन में यहाँ पे अटैच कर सकता हूँ, that is C S two, और एक मिथाइलिन ग्रुप में यहाँ पे अटैच कर सकता हूँ सी एस टू। और इन सारे के सारे मिथाइलिन ग्रुप को हम यहाँ पे नाइट्रोजन से इस तरीके से यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। इस तरीके से हम लोग यहाँ पर नाइट्रोजन से क्या कर सकते हैं, अटैच कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए तो ये यहाँ पर हमारे सामने जो कंपाउंड जो बनाया, आप देखिए यहाँ पर नाइट्रोजन यहाँ पर कितने बॉन्ड बना सकता है, थ्री बॉन्ड। देखिए यहाँ पर वन टू थ्री, जितने भी नाइट्रोजन है वो सारे के सारे यहाँ पर क्या कर रहे हैं, तीन बॉन्ड बना रहे हैं। देखिए यहाँ पर भी वन टू थ्री, यहाँ पर भी आपके वन टू थ्री, और यहाँ पर जो मिथाइलिन है ये यहाँ पर जो है डाइवेलेंट है, ये भी आपके दो बॉन्ड बना सकता है। यहाँ पर हमेशा दोनों नाइट्रोजन के बीच में क्या रहेगा, आपका मिथाइलिन ग्रुप रहेगा, और एक मिथाइलिन जो रहेगा वो हमेशा दो नाइट्रोजन के बीच में रहेगा। इस तरीके से हम लोग यहाँ पर तीसरी जो हमारी जो मेथड है, तीसरा जो तरीका है, उसके हेल्प से भी हम लोग यहाँ क्या बना सकते हैं, urotropine का फॉर्मेशन कर सकते हैं। There is a urotropine, ठीक है। और इसी को हम यहाँ पर किसके नाम से जानते हैं, इसी को हम यहाँ पर जो है hexamethylene tetramine के नाम से भी हम इसको यहाँ पर जानते हैं। ठीक है, so there are three way with the help of we can form the urotropine. सबसे पहला तरीका आप लोगों ने यहाँ पर देखा है, सबसे फर्स्ट अगर आप यहाँ पर देखें तो इसमें हम लोगों ने जो है सिंपल सी रिएक्शन यहाँ हमने की है और सिंपल यहाँ पे हमने कंपाउंड बनाया है और उसका स्ट्रक्चर हमने यहाँ पर जो है नीचे ड्रॉ किया है। ठीक है, वैसे ही अगर आप यहाँ बात करें तो सेकेंड तरीका हमारे पास क्या है यहाँ पर, वो भी मैंने आपको यहाँ बता दिया है। तो सेकेंड मेथड जो मैंने यहाँ पर ली है, this method is taken from GRB. ये मेथड जो मैंने यहाँ पर ली है वो जीआरबी से ली है। ठीक है, और यहाँ पर भी हमने सेम urotropine का फॉर्मेशन किया है। इस मेथड से भी आप लोग जो urotropine का फॉर्मेशन कर सकते हैं। और थर्ड जो हमने यहाँ पर जो तरीका देखा है उसमें मैंने आपको रिएक्टेंट का ही अरेंजमेंट यहाँ पर कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पर किया है कि इससे भी हम लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली जो है urotropine का फॉर्मेशन जो है हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, okay then thank you so much.